अस्सलाम वालेकुम जी in this video lecture we are going to discuss Cramer rule. Cramer rule हम किन इक्वेशन के लिए यूज़ करते हैं? cramer rule हम यूज़ करते हैं साइमल्टेनियस linear equation को solve करने के लिए। सो साइमल्टेनियस linear equation को solve करने के लिए हम cramer rule यूज़ करते हैं। सबसे पहले आप लोग देख सकते हो ये linear equations हैं, ठीक है, ये दोनों ही linear equations हैं, ठीक है। लीनियर इक्वेशन हमारे पास क्या होती है कि जिस जहाँ पे वेरिएबल का हाईएस्ट पावर वन हो, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे टू वेरिएबल इन्वॉल्व हैं, ठीक है, एक्स एंड वाई, ठीक है, इन दोनों का ही हाईएस्ट पावर वन है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास ये हमारे पास लीनियर इक्वेशन तो है, लेकिन ये linear equation in two variables हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें दो वेरिएबल इन्वॉल्व हैं, ठीक है। अब हमारे पास साइमल्टेनियस linear equation क्या होती है कि वो साइमल्टेनियस linear equation क्या होती है कि जहाँ पे इन दोनों का जब हम सोल्यूशन सेट फाइंड आउट करेंगे, ठीक है, तो हम इनका common solution set find out करेंगे, मतलब जो सोल्यूशन सेट आएगा वो इन दोनों ही इक्वेशन का को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो साइमल्टेनियस linear equation हमारे पास वो होती है जिसका सोल्यूशन सेट इन दोनों इक्वेशन को ही सेटिस्फाई करे, ठीक है। सो आ जाते हैं हम cramer rule के ऊपर। तो cramer rule हम यूज़ करते हैं साइमल्टेनियस linear equation को solve करने के लिए। बेसिकली तो साइमल्टेनियस linear equation को solve करने के बहुत से method हैं, लेकिन यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं cramer rule. So cramer rule का जो फर्स्ट स्टेप क्या है, इसको हम मैट्रिक्स फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पे हम सबसे पहले एक रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स होगी, सॉरी स्क्वायर मैट्रिक्स होगा हमारे पास यहाँ पे, और यहाँ पे हम इस तरह से इसको हम कन्वर्ट करेंगे A x equal to B की फॉर्म में, ठीक है। यहाँ पे हम लिखेंगे एक्स एंड वाई, ठीक, और यहाँ पे हमारे पास ये जो कांस्टेंट है इस इन equations के वो यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। इस साइड पे फर्स्ट कॉलम पे हम कोफिशिएंट्स लिखेंगे, एक्स के जो कोफिशिएंट्स है वो यहाँ पे लिखेंगे फर्स्ट कॉलम में वन एंड थ्री, और जो सेकंड कॉलम है उसमें लिखेंगे माइनस टू और वन वाई के कोफिशिएंट्स। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वाई के कोफिशिएंट के साथ ये माइनस टू टू है तो माइनस टू है, तो हम यहाँ पे माइनस टू लिखेंगे। इसी तरह यहाँ पे वाई के साथ कोई भी कोफिशिएंट नहीं था तो हमने वन लिखा, क्योंकि जब कोई भी कोफिशिएंट नहीं होता it means that इसका कोफिशिएंट वन है। अगर यहाँ पे इसका नेगेटिव साइन भी होता है तो हम यहाँ पे नेगेटिव साइन भी लिखते हैं, ठीक है। साइन के अलोंग हमने यहाँ पे एक्स एंड वाई के वेरिएबल लिखने हैं। यहाँ पे एक्स के वेरिएबल आएंगे, यहाँ यहाँ पे एक्स के कोफिशिएंट्स आएंगे, यहाँ पे वाई के कोफिशिएंट्स आएंगे और यहाँ पे हमारे पास कॉन्स्टेंट्स आएंगे, ठीक है। A x equal to B के फॉर्म में अब ये हमारे पास मैट्रिक्स कन्वर्ट हो गई है। अब हमने क्या करना है, फार्मूला क्या है हमारे पास, एक्स एंड वाई की वैल्यू फाइंड आउट करने का फार्मूला क्या है, ए एक्स का डिटर्मिनेंट लेंगे, उसको डिवाइड करेंगे ए डिटर्मिनेंट के आंसर के साथ, ठीक है। और वाई को हमने वाई का आंसर कैसे फाइंड आउट करेंगे, ए वाई डिटर्मिनेंट को हमने डिवाइड करना है ए डिटर्मिनेंट के ऊपर, ठीक है। सो सबसे पहले हम ए मैट्रिक्स जो है, ए मैट्रिक्स है हमारे पास ये, इसको हम इसका हम डिटर्मिनेंट लेंगे। यहाँ पे हम एक्स की वैल्यू तभी फाइंड आउट कर सकते हैं जहाँ जब हमारे पास A determinant not equal to zero होगा, ठीक है, तभी हम ये पूरा मैट्रिक्स, ये पूरा एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर सकेंगे। तो पहले हम ए डिटर्मिनेंट फाइंड आउट कर लेते हैं। ए इज़ इक्वल टू, हम डिटर्मिनेंट लिखा है तो मैट्रिक्स भी डिटर्मिनेंट में कन्वर्ट हो जाएगा, वन थ्री माइनस टू वन। अब हमने कैसे फाइंड आउट करना है, इसको हम इससे मल्टीप्लाई करते हैं, वन आ गया, दरमियान में माइनस का साइन एंड माइनस टू को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री के साथ तो it will become minus six. So minus into minus plus one plus seven, one plus six sorry, one plus six and it is seven. So A determinant आ गया हमारे पास seven which is not equal to zero. अब हम वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हमें ए एक्स डिटर्मिनेंट चाहिए और ए वाई, वाई की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हमें ए वाई डिटर्मिनेंट चाहिए, ठीक है। सो पहले हम ए डिटर्मिनेंट तो फाइंड आउट कर चुके हैं, अब हम A X determinant find out करेंगे। ए एक्स डिटर्मिनेंट कैसे फाइंड आउट करेंगे कि यहाँ पे हमारे पास जो मैट्रिक्स ए है, यहाँ पे जो हमारे पास मैट्रिक्स ए है, इसके जो एक्स के वेरिएबल्स हैं, एक्स के कोफिशिएंट्स हैं, उनको हम चेंज कर लेंगे इन कांस्टेंट के साथ वन एंड टेन, ठीक है, चेंज कर लिया। और बाकी यहाँ पे जो है वाई के कोफिशिएंट्स उसी तरह से रहेंगे माइनस टू एंड वन, ठीक है। अब हमने इनको मल्टीप्लाई करना है, वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे वन, माइनस टू को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू को टेन से, तो we will get minus twenty. Now one minus into minus plus twenty and equal to twenty one. So A X determinant का आंसर आ गया हमारे पास ट्वेंटी वन, ठीक है। अब हम A Y determinant find out करते हैं। ए वाई डिटर्मिनेंट में हमने क्या करना है कि हमारे पास जो वाई के कोफिशिएंट्स हैं उनको एक्सचेंज कर लेना है कांस्टेंट्स के साथ, और ये वाली साइड उसी तरह से रहेगी, ठीक है। वन एंड टेन, वाई की कोफिशिएंट्स को चेंज कर लिया कांस्टेंट के साथ वन एंड टेन, और दूसरी साइड जो है वो उसी तरह से रहेगी वन एंड थ्री, ठीक है, वन एंड थ्री उसी तरह से रहेगा। अब हमने क्या करना है, वन को टेन के साथ मल्टीप्लाई करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे टेन, माइनस दरमियान में आएगा वन को थ्री के साथ, three, ten minus three seven आ गया। अब हमारे पास, अब हमारे पास ए डिटर्मिनेंट की वैल्यू भी आ गई which is seven, A X determinant की twenty one and A Y determinant की सेवन। अब हम इस फार्मूला के में पुट करते हैं, एक्स हमारे पास क्या है, A X determinant by A determinant. So हम वैल्यू पुट करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा twenty one by seven, cancel करेंगे one time three time, so X is equal to three, ठीक है। अब हम वाई की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, A Y determinant by A determinant.
Y equal to A Y determinant की वैल्यू है सेवन एंड ए डिटर्मिनेंट की वैल्यू है हमारे पास सेवन, कैंसिल आउट हो जाएंगे वन वन, ठीक है। So y equal to one, so solution set हमारे पास आ जाता है थ्री कॉमा वन, ठीक है। So that was our today's lecture of Cramer rule, जिसमें हमने साइमल्टेनियस linear equation को solve किया है with the help of Cramer rule. Hope so आपको समझ आई होगी। स्टे कनेक्टेड एंड अल्लाह हाफिज़।